नमस्कार, HamariRai में आपका स्वागत है। मैं हूँ राजीव। हर महीने की तरह इस महीने भी पीएम मोदी ने रेडियो पर मन की बात की। ये उनके मन की बात सीरीज का सैंतालीसवां एपिसोड था और इस एपिसोड में भी उन्होंने एक बार फिर मुस्लिम महिलाओं को न्याय दिलाने का मुद्दा उठाया और ये भी बताया कि महिलाओं की सुरक्षा के लिए वे प्रतिबद्ध हैं। लेकिन उनकी इन बातों में कुछ भी नयापन नहीं है, क्योंकि पिछले चार सालों से वे कई बार ऐसा कर चुके हैं और इन्हीं चार सालों में उन्नाव, कठुआ, मुजफ्फरपुर जैसे दिल दहलाने वाले मामले भी देश के सामने आए, जिन पर पीएम ने कभी कुछ नहीं बोला। इसीलिए जाहिर है कि मन की बात में कही गई नारी सुरक्षा पर उनकी बातें चुनावी जुमलों से ज्यादा कोई मायने नहीं रखती हैं। खैर, इधर बच्चों के उत्पीड़न संबंधी शिकायतों के लिए खोली गई 1098 नंबर की हेल्पलाइन पर भी चौंकाने वाला आंकड़ा सामने आया है। पिछले तीन सालों में इस नंबर पर पुलिस को एक करोड़ छत्तीस लाख साइलेंट यानी कि खामोश टेलीफोन कॉल्स या ब्लैंक कॉल्स मिले हैं, यानी ऐसी कॉल्स जिसमें फोन तो आता है लेकिन दूसरी ओर से कोई बात नहीं करता, यानी खामोश रहता है। पीड़ित बच्चा खुद या उसकी ओर से कोई वयस्क उत्पीड़न की शिकायत करने के लिए फोन करता तो है, लेकिन शायद डर के मारे कुछ बता नहीं पाता है। अब जरा इन आंकड़ों पर गौर कीजिए। 2015-16 में छप्पन हजार पाँच सौ बिरासी, 2016-17 में सत्तर हजार सात सौ सड़सठ और 2017-18 में इक्यासी हजार एक सौ सैंतालीस ऐसे मामले इस हेल्पलाइन के जरिए सामने आए जिसमें पुलिस के हस्तक्षेप की जरूरत पड़ी। अनाथ, असहाय, परित्यक्त बच्चे कई बार गंभीर उत्पीड़न का शिकार होते हैं। खासकर लड़कियों के लिए यौन उत्पीड़न बड़ी त्रासदी होती है। ऐसे में अपने बचाव के लिए वे इस हेल्पलाइन का सहारा लेते हैं। याद करें मुजफ्फरपुर कांड, जिसमें बालिका गृह में मासूम बच्चियों को किस तरह प्रताड़ित किया गया, इन्हें नशीली दवाएँ देकर बलात्कार किया गया। दहशत से भरी यहाँ की लड़कियाँ भी शायद ऐसे ही किसी हेल्पलाइन की तलाश में होंगी। एक आश्रय गृह में 30 बच्चियों के साथ बलात्कार की इस घटना में मीडिया एक तरह से हेल्पलाइन बनकर ही सामने आया, क्योंकि उसकी रिपोर्टिंग के कारण ही कई शक्तिशाली लोगों की संलिप्तता और प्रशासन की लापरवाही जैसी बातें सामने आईं। मीडिया ने इस मामले को और प्रमुखता दी क्योंकि मुख्य आरोपी भी अखबार का मालिक था और सत्ता से उसे भरपूर विज्ञापन मिलते थे। मीडिया की रिपोर्टिंग के कारण ही कैबिनेट मंत्री को इस्तीफा देना पड़ा। लेकिन हाल ही में मुजफ्फरपुर कांड से जुड़ी जाँच की खबरों के प्रकाशन को लेकर पटना हाईकोर्ट के महाधिवक्ता ललित किशोर ने एक फरमान जारी किया है। पटना हाईकोर्ट के chief justice M R Shah और जस्टिस रवि रंजन का हवाला देते हुए आदेश जारी किया गया है कि मुजफ्फरपुर बालिका गृह कांड के जाँच से जुड़ी कोई भी खबरें मीडिया द्वारा प्रकाशित न या प्रसारित न किया जाए। महाधिवक्ता ने बिहार सरकार को खत लिखा और कहा कि यह सुनिश्चित किया जाए कि मीडिया मुजफ्फरपुर कांड की जाँच से जुड़ी हुई कोई भी खबरों का प्रकाशन न करे।
अदालत के इस फैसले पर पटना के वरिष्ठ पत्रकारों ने एक हस्ताक्षरित बयान जारी किया है कि वे पटना हाईकोर्ट के गत 23 अगस्त के उस आदेश को लेकर बहुत चिंतित हैं, जिसमें मुजफ्फरपुर बालिका गृह यौन शोषण मामले से जुड़े समाचार प्रकाशित करने का निर्देश है, क्योंकि ये जांच को प्रभावित करेगा। पत्रकारों की दलील है कि मीडिया के द्वारा ही मुजफ्फरपुर बालिका गृह से संबंधित समाचार प्रकाशित और दिखाए जाने के बाद लोग उसके बारे में जान पाए और इस पर सुप्रीम कोर्ट ने संज्ञान लिया। पत्रकारों की चिंता वाजिब है। मुजफ्फरपुर रेपकांड राष्ट्रीय सुरक्षा का मसला नहीं है जिसकी रिपोर्टिंग होने पर गोपनीयता भंग होती हो, बल्कि इसके बारे में तो जनता तक रोजाना खबर पहुंचाई जानी चाहिए ताकि इंसाफ की लड़ाई में सहायता मिले। इसमें जिन रसूखदार लोगों का हाथ है वे खुद को बचाने के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं। दूसरी ओर इस मामले में जो पीड़ित हैं वे अनाथ हैं, बेसहारा हैं और वे इन क्रूर लोगों से अपने दम पर नहीं लड़ सकती हैं। उन्हें न्याय दिलाने में निष्पक्ष रिपोर्टिंग से मदद मिलेगी। व्यापम, बीआरडी, कठुआ, मुजफ्फरपुर जैसे अनेक कांडों और घोटालों को जनता के सामने लाने में मीडिया की बड़ी भूमिका रही है, लेकिन अब मुजफ्फरपुर की खबर प्रकाशित करने पर, प्रसारित करने पर रोक लगा दी गई है। खैर, सवाल ये उठता है कि तीन तलाक या नारी सुरक्षा के नाम पर सिर्फ जुमले गढ़ लेने या मन की बात कर लेने से क्या देश की नारियों को पर्याप्त सुरक्षा मिल जाएगी? मीडिया के जरिए अगर आप मन की बात के रिकॉर्ड सैंतालीस एपिसोड देश की जनता तक पहुंचा सकते हैं, तो उसी मीडिया के जरिए देश में जो गलत हो रहा है उसे भी सामने लाने में मदद कीजिए, वरना इस महान लोकतंत्र और जनहित को नुकसान ही पहुंचेगा। तो HamariRai में बस इतना ही। देखते रहिए DB Live. नमस्कार। हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए यूट्यूब पर टाइप करें DB Live, सब्सक्राइब बटन को क्लिक करें और बेल आइकन को दबाना न भूलें ताकि खबरें आप तक पहुंचती रहें।